कैसे हैं मेरे प्यारे विद्ध्यार्थियों नमस्कार मैं हूँ अभिनोत शांशो पांडे और अभिप्षा की पूरी टीम की तरफ से आपका एक बार फिर से स्वागत है हम कर रहे हैं परिक्षाओं की तयारी और यहां पर अक्षा बारवी अक्षा दस्वी दोनों बोर्ड परिक्षाओं के लिए हर एक विसाय पर अभिप्षा की टीम की तरफ से आपको वीडियो मिल रहे हैं इसके अरावा हमारे ये वीडियो प्लैटफॉर्म में भी मिल जाएंगे ये जो है हमारा एंड्रॉइड अप्लिकेशन है आप प्लेश्टोर से इस्टॉल कर सकते हैं और यहां पर आपको एडिशनल फीचर जैसे कि इंपोर्टेंट कुश्चन से इंपोर्टें नोड माइंड मैप ये सारी चीजें मिलेंगी तो आएए हम बढ़ते हैं अब तरंग प्रकाश की इसको इंगलिस में क्या बोलते हैं वेव आप्टिक्स ठीक है तो हम बढ़ रहे हैं वेव आप्टिक्स की तरफ और यहां पर जो आप से सोचा जाए थोड़ा तो आपको समझ में आएगा कि पांच नंबर का एक प्रश्ण जो है इस चैप्टर से बनता है और उसके लिए जो है हमारे पास में कौन-कौन से आप्शन अबिलेबल हैं पहला है एंगल आफ मीनिमम डिवियेशन याने कि जो और उसके बाद म हैं diffraction of light और इसके बाद में हैं optical instruments तो अब यहां पर से जो है यंग डेवल स्लिट है एक बाद जो है refresh करने का ताम समय आ गया है हम वही प्रशन देखेंगे जो प्यूर्बु की परिक्षाओं में पूछे गये थे चलिए पहला प्रशन हमारा क्या है यंग के द्विसलिट प्रयोग में यती कला संबद्ध सुरुतों के बीच की दूरी कम कर दी जाए तो कि पहले इंके बीच में जो है जो स्टोस है इनके बीच की जो दूरी है इस को हम अगते थिक हैं और इसके बार में यहां पर को ब्राइब फ्रिंज डा कर फिर इस तरीके से दिखाई देता था अब wszyscy कि जो है जो हम लोगों को भई हम को पीडी का जहां मान कहा है पीडी की वेल्यू है पीडी इस इक्वाल टू एन लेमडा एंडाइड इस एक्वाल टू कि डी कि डी ल बटा कापिटल डी यह चीज देखा था और यहां से हम लोगों को पता चलता है कि यहां पर यहां पर यह जो है वहां बिंदू है जहां पर हम को प्रिंज मिलेगा या तो डार्क या तो लाइट ठीक है और यहां पर फरिंज विर्थ की चोड़ाई एक्स का मान था लैमडा डीबंडा स्माल डी अब इसका मतलब यह है कि एक्स जो है वह इन्वर्सली प्रपोर्शनल है डी या दी इस वाला डीङ इन दोनों बिंदुनं के बीच की इसका अगर हम उन कम करते हैं यहां की मिलती है मतल ने हैं समझना पड़ेगा 2022 का प्रश्न है और एक प्रश्न है तो आपको यह सूतर लिखना है ये वाला फिर ये वाला फिर ये वाला और यहां से आपकी बात हो जाती है अगली चीज देखते हैं कि यदि प्रकास का तरंग दैड़ बढ़ा दिया जाये तो फ्रिंज की चोड़ाई पर क्या प्रभाव है पढ़ेगा फिर से देखें एक्स बराबर अड़ी और यहां से हम देखते हैं कि प्रिंज की जोड़ाई जो है वह किसके समानु को वार्थ पास्पा से मानुरे अगला फिल्जी की चोड़ाई बढ़ती जाएगी 2022 का प्रश्ण है अगला प्रश्ण है यदि प्रकास्त स्तूत बिंदुवत हो तो किस प्रकार का तरंगागर बनता है हाईगन के सिद्धान के बारे में बात कर रहे हैं तो तरंगागर जो है वो उन सभी बिंदुवों का समू है ज बनता है गोला कार तरंगागर हमें प्राप्त होगा यह तो हमारे चो यह में उन्हों ने दो पट्टियों के बीच में जई शेट किया था और हम को समतल ऺख मिलता है यहां पर सबिखें के और समतल तरंग आगर मिलेगा आगे बढ़ते हैं यदि प्रकास्टोथ और सिलिट के बीच की दूरी आसीमित है तो किस प्रकार का तरंग बनता है चाहए वह प्रकास्तोथ बिंदुवत हो यदि रैखे तो यहां पर हम देखते हैं कि आगर प्रकास्तोथ जो आंत दूरी पर है तो सारी के सारी रेखाएं जो हैं वो एक दूसरे के लंबवत आती हैं या हम बोल सकते हैं कि जो तरंगागर बनेगा वहां समतल तरंगागर बनेगा जो की खिर्णों के लंबवत होगा अब इसी चीज़ को हम लोगों ने कैसे डिसकस किया हुआ था कि सूर्य हम से अनंत दूरी पर है और सूर्य का प्रकास जब भी प्रिध्य पर पढ़ता है तो चाहे जो है जितने भी सारे पेड़ खड़े हो इस तरीके से हम लोगों ने इस बात को समझने का प्रयास किया था 2021 का प्रश्न है हम लोगों ने चीजों को डिसकस कर लिया आगे बढ़ते हैं रेडियो तरंगों और धौनी तरंगों में से किसे धुरुवित किया जा सकता है धुरुवण की परिभासा मैं आपको पहले बता दू क्या होता है कि जब प्रकास की किरर जो है आगे बढ़ रही ह तो उस में तरंगों और झुमकिय तरंगों का जो है लगातर दोलन होता रहता है इसको यदी हम जो है मतलब यू से समझना चाहे तो हम यह सकते हैं कि यह उसी तरीके से विद्दु छेतर के लिए विद्दु छेतर में लगातार जो कमपन हो रहा है उसके लिए हमको विद्दु तरंगे भी इसी प्रकार से मिल सकती हैं अब जो है यहां हम क्या देखते हैं कि यह दोनों चुम्बकी छेतर का दोलन और चुम्बकी छेतरों का दोलन यह एक दू कि किसी सामान श्रोंच से जैदी प्रकास की किरण निकलती है तो उसके विदूद cen का जो है दोन माननलिया है कि यहां से अंदर की और प्रकास की किरण जारी है तो से आंधर की और डिशा में संभाव थाम है आसी आसी प्रकास की कि 여기는 को हम क्या बोलते हैं नॉन पोलराइज लाइट यहने की अधरुवित प्रकास कहते हैं जब भी हम इन प्रकास किरणों को जो कि अधरुवित प्रकास है उसको किसी ऐसी सता से गुजारते हैं कि विदुछोत्र शेत्र में दूलन सिर्फ एक ही दिसा में सम्हभ हो पाता है तो बाकी कि सारे दूलन वाली जो है मिद्दुछेत जो है वो कट जाते हैं और हमको प्रकास ऐसा मिलता है जिसमें जो है सिर्फ एक ही दिसा में दूलन हो रहा हो ऐसी प्रकास के केंड़ों को हम क्या कहते हैं धुरुवित प्रकास कहते हैं अब रेडियो तरंगों और ध्वनी होती है कि जो तरंगों की गती की दिसा होती है उसके लंबवत दिसा में कण गती कर रहे होते हैं इसी प्रकार से पानी में जो बूंदे बनती है वो भी ऐसी ही बनती है जहां पर दोलन की दिसा तरंगों की दिसा के लंबवत होती है लेकिन जब हम जो है ध्वनी तरंगों क या इसको क्या कहते हैं तो इस प्रकार से जो है ध्वनी तरंगे आगे बढ़ रही होती है यहां पर जो है जो ध्वनी तरंगों के बढ़ने की दिसा होती है असल में बिंदों में या कड़ों में जो है कंपन की दिसा भी उसी दिसा में होती है यह दोनों समानतर होते हैं अब ये जो प्रकास किरणों की जो गती है उसके लंबवत दोलन कर रहे है विद्दू छेतर में से किसी एक विद्दू छेतर को ही काट कर अलग किया जाता है और बाकी सारे चीज़ें रिजेक्ट कर दी जाती है ये चीज़ें जो है तभी संभाव है जब दोलन की देशा जो है व और यह अनुप्रस्त प्रकार की होती है जब कि ध्वनी तरंगों का जो है किसी भी प्रकार से ध्रूवन नहीं किया जा सकता है तो आपको तो सिर्फ उत्तर देना था कि इन में ध्रूवेट कर सकते हैं ऐया नमर का प्रइब और ध्रूवेट कीया सकता कि द्रूवर्म एक नमबर का प्रश्ण है अगला देखिए अनुदैर्थ तरंगों में धूर्ण नहीं होता क्यों अभी हम लोगों ने उत्तर दिया कि अनुप्रस्थ तरंगों में कणों के दोलन की दिशा तरंग की जो है संचालन की दिशा के लंबवत होती है इसलिए उन्हें धूरित किय जा सकता है जबकि अनुदैर्थ तरंगें ऐसी हैं जिसमें दोलन की दिशा तरंग की गती की दिशा के समांतर होती है और ऐसी स्थिति में धूर्ण नहीं किया जा सकता उधारन क्या है धूर्णी तरंगें ठीक है तो किस प्रकास की तरंगों में धूर्ण की घटना नहीं ह प्रकास विद्स्परश्ट प्रकास कुफ़ उनों प्रस्थ तरंगों की प्रवित्ति की हैं तो हर एक प्रकास में में पक्रमांओं के अब तरंगों के अध्यार सब्सक्राइब के साथ participating हम और भी बहुत सारे important topics जो इसी चीज से जुड़े हुए हैं उन पर discuss करने वाले हैं तो हम मिलेंगे अगले वीडियो में और ज्यादा detail से समझेंगे कि यह अध्यार ओपन क्या है इसकी शर्तें क्या हैं इसमें जो है intensity यहने कि प्रकास की तीबुता पर क्या असर पड़ता है और यह सारी चीजें तो मिलेंगे हम अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद